Hey guys, welcome back to genuine airdrops channel. नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं सुई के टेस्ट नेट वेव्स के बारे में। एक्चुअली ये वेव्स क्या है एंड यहाँ पर इन वेव्स के अंदर डेवनेट, टेस्ट नेट, वैलिडेटर्स के बारे में बात की गई है। इसके रिगार्डिंग दोस्तों एक रिसेंटली मैंने आपके साथ शॉर्ट भी शेयर किया था जिसमें ये बताया था कि जो टेस्ट नेट वैलिडेटर्स हैं उनको 2000 सुई पर ईच वेव के अंदर मिलेंगे। तो इसके बारे में हम लोग डिटेल से बात करेंगे, क्या अगर हम अभी भी Validator Node रन करते हैं तो क्या फ़ायदेमंद रहेगा वो फ्यूचर के लिए, हम लोगों के लिए, तो इसके बारे में समझते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एक लाइक प्रेस करना, जो कि बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे वेव्स के बारे में, वेव्स होती क्या है और क्या सीन है इनका। दोस्तों इसको समझने के लिए हम लोग यहाँ पर एक रोड मैप की तरफ चलते हैं जहाँ पर वेव्स के बारे में बताया हुआ है बहुत सिंपल तरीके से डायग्राम में। एंड यहाँ पर बताया हुआ है टोटल चार वेव्स आनी है। अभी जस्ट वेव वन ही यहाँ पर स्टार्ट हुई है। वेव वन जिसके अंदर वैलिडेटर एनरोलमेंट है, वेव टू स्टेकिंग स्टार्ट हो जाएगी, वेव थ्री में कुछ अपडेट्स होंगी एंड लास्ट वेव जो रहेगी दोस्तों उसका नाम होगा वेव एन। तो वहाँ पर भी कुछ ना कुछ फर्दर अपडेट होगी, वो अभी नहीं बताई है, ठीक है। तो ऐसे करके टोटल चार वेव्स आएंगी एंड जो वैलिडेटर्स इन वेव्स को पार कर लेंगे, इसको पास कर लेंगे, उनको यहाँ पर सुई के मेन नेट पर वैलिडेटर बनने का मौका दिया जाएगा। अब दोस्तों वैलिडेटर बनने की हाइप मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा रहती है। जो भी ब्लॉकचेन इकोसिस्टम आते हैं, अगर आप उसके एक वैलिडेटर हो तो काफ़ी तगड़ी अर्निंग होती है उन वैलिडेटर्स की, क्योंकि आपको पता है जब हम ब्लॉकचेन पर ट्रांजेक्शन करते हैं तो फीस जाती है वो वैलिडेटर्स को जाती है, तो वैलिडेटर्स की अर्निंग काफ़ी तगड़ी होती है। लेकिन उससे पहले वैलिडेटर बनने के लिए बहुत मोटी इन्वेस्टमेंट भी लगती है एंड उसके साथ जो क्राइटेरिया होता है उसको भी पास करना पड़ता है। तो यहाँ पर जो अर्ली प्रोजेक्ट आते हैं वहाँ पर क्या होता है, अर्ली स्टेप्स कंप्लीट करके, अर्ली टास्क कंप्लीट करके, टेस्ट नेट वाले रोल कंप्लीट करके वैलिडेटर बनना थोड़ा ईजी हो जाता है, रादर देन कि जस्ट आप बहुत मोटी की इन्वेस्टमेंट करो। क्योंकि यहाँ पर क्या है, जो लोग Validator Node रन करेंगे तो उन लोगों को यहाँ पर रिवॉर्ड दिया जाएगा, उस रिवॉर्ड की मदद से वो मेन नेट पर वैलिडेटर रन कर सकते हैं, तो उनकी वो हेल्प हो जाती है काफ़ी ज़्यादा। लेकिन सुई के अंदर क्या सीन है दोस्तों, जैसे कि मैंने आपके साथ टेलीग्राम पर आ, पोस्ट शेयर करी थी, इस पोस्ट के अंदर क्या बताया था कि नोड तो Validator Node तो मैंने रन कर लिया है, लेकिन यहाँ पर इनका डिस्कॉर्ड पर एप्लीकेशन सबमिशन फॉर्म था जिसके अंदर अपने वैलिडेटर की नोड की आईपी एड्रेस का लिंक यहाँ पर सबमिट करना था, जो कि अगस्त में ही क्लोज हो चुका है। तो यानी कि अब इसके अंदर से जो विनर्स सिलेक्ट होने थे उसके अंदर हम तो आ नहीं सकते क्योंकि विनर्स तो ऑलरेडी सिलेक्ट हो चुके हैं। और टोटल छब्बीस हज़ार सबमिशन दोस्तों इसके अंदर आए थे, जिसके अंदर से सिर्फ पाँच सौ लोग ही सिलेक्ट किए गए हैं और उन पाँच सौ लोगों में से ही पाँच सौ पीपल्स में से ही ओनली ट्वेंटी पीपल्स को सिलेक्ट किया गया है Validator Node के ऑपरेशन के लिए। और उन लोगों की केवाईसी भी कंप्लीट करा ली गई है एंड उन लोगों को टू थाउजेंड सुई ईच वेब पर यहाँ पर मिलेगा।
ठीक है, तो ये यहाँ पर इनका क्राइटेरिया है जो उस आर्टिकल के अंदर लिखा था। लेकिन टीम ने यहाँ पर यह भी बोला है जो बचे हुए लोग हैं, यानी कि 500 में से 20 तो सिलेक्ट कर लिए जिनको डेफिनेटली ईच वेव पर 2000 सुई मिलेंगे एंड बाकी वेव्स के रोड मैप के हिसाब से उनको मेन नेट पर वैलिडेटर बनने का भी मौका दिया जाएगा। लेकिन बाकी के जो बचे 480 लोग हैं दोस्तों, उनको यहाँ पर कुछ ना कुछ रिवॉर्ड यहाँ पर मिलेगा, जैसा कि यहाँ पर बताया गया है, लेकिन कितना मिलेगा वो नहीं बताया गया है। अब दोस्तों यहाँ पर सवाल उठता है डेवनेट यूज़र का, क्या अगर हम अभी डेवनेट नोड रन करते हैं तो जैसे कि यहाँ पर इस रोड मैप के अंदर बताया हुआ है कि यहाँ पर टेस्ट नेट का तो सीन हो गया, हम लोग डेवनेट पर ही अभी वैलिडेटर रन कर सकते हैं, ठीक है। और जो मैंने वैलिडेटर रन करा था दोस्तों वो भी डेवनेट पर ही था, लेकिन इसकी एप्लीकेशन सबमिशन क्लोज हो चुकी है, तो हम लोग सुई के टेस्ट नेट के लिए आगे वाले पड़ाव में हम लोग नहीं जा सकते अभी। लेकिन अभी भी यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन ये उठता है कि अगर हम अभी डेवनेट और वैलिडेटर रन करते हैं तो क्या हम लोग इसके लिए एलिजिबल रहेंगे, क्या हम लोग कुछ ना कुछ एक्सपेक्ट कर सकते हैं फ्यूचर में हम लोग को एयर ड्रॉप मिले। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग चलते हैं एप्टॉस की तरफ। दोस्तों जब वीडियो आपके साथ मैंने एप्टॉस का शेयर किया था काफ़ी टाइम पहले, 3-4 महीने पहले, अगर आपने हमारे चैनल को फॉलो किया है तो आपको पता होगा, यहाँ पर एप्टॉस के एयरड्रॉप के बारे में शेयर किया था, जिसमें कि ये बताया हुआ था उस वीडियो के अंदर, मैंने अगर आपने वीडियो देखा है तो आपको पता होगा कि 225 लोग ही टेस्ट नेट के यूज़र के सिलेक्ट किए जाने थे। उन लोगों ने बोला था कि 225 लोग हम लोग सिलेक्ट करेंगे, जिसमें 800 APT coin देंगे एवरी एंड ईच यूज़र को। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एवरी एंड ईच यूज़र को यहाँ पर इन लोगों ने बात किया है कि 225 लोग ही सिलेक्ट करेंगे इतने सारे लोगों में से एंड उनको 800 टोकन्स देंगे। लेकिन एंड टाइम पर दोस्तों क्या हुआ, एंड टाइम पर जब एयर ड्रॉप क्लेम करने का टाइम आया तो जितने भी टेस्ट नेट रनर्स थे, वैलिडेटर रनर्स थे, उनको 200 से लेकर 300-400 कॉइन एडिशनल यहाँ पर मिला है। एप्टॉस के अंदर दोस्तों ये हुआ था। तो क्या सुई के अंदर भी ये पॉसिबल है? तो दोस्तों माइट बी पॉसिबल है। और यहाँ पर अभी हम लोग अगर वैलिडेटर रन करना चाहते हैं तो स्पेकुलेशन बेसिस पर ही हम लोग वैलिडेटर को रन कर सकते हैं, क्योंकि डेवनेट का अभी कोई क्राइटेरिया नहीं है एंड कोई भी हिंट नहीं है कि डेवनेट वैलिडेटर्स को एयर ड्रॉप मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि टेस्ट नेट के लिए तो अभी वैलिडेटर स्टार्ट हुआ ही नहीं है। अभी हम लोग जो वैलिडेटर हैं वो टेस्ट नेट पर रन ही नहीं कर सकते हैं और सिर्फ उन्हीं लोगों को रन करने का मौका दिया गया जो छब्बीस हज़ार लोगों में से सिर्फ 500 लोग जो सिलेक्ट किए गए ना, सिर्फ वही लोग टेस्ट नेट पर वैलिडेटर को रन कर सकते हैं। बाकी की जो पब्लिक है वो सिर्फ डेव नेट पर ही वैलिडेटर को रन कर सकती है सुई के अंदर। लेकिन एप्टॉस के अंदर ऐसा नहीं था, एप्टॉस के अंदर पूरी पब्लिक टेस्ट नेट पर रन कर सकती थी वैलिडेटर्स को। तो ये दो डिफरेंस थे यहाँ पर इन दोनों के बीच में। तो क्या अभी भी डेवनेट पर अगर हम रन करते हैं तो प्रॉफिट होगा या एयर ड्रॉप मिलने के चांसेस हैं? तो दोस्तों इट्स ऑल अबाउट स्पेकुलेशन, हम लोग अपनी मर्जी से अपने हिसाब से कर सकते हैं अगर आपका मन है यहाँ पर, क्योंकि 100% कोई श्योरिटी नहीं है। एंड अगर आप करना चाहते हो तो क्या क्राइटेरिया है एंड मैंने कैसे रन किया है उसके बारे में आपके साथ में शेयर करूंगा इस वीडियो के अंदर। दोस्तों एक बात और यहाँ पर मैं थोड़ा आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ और जिस पर आपको थोड़ा फोकस देना है। जब मैंने आपके साथ ये वीडियो शेयर किया था टेस्टनेट का और जब एप्टॉस का टेस्टनेट चालू था, उस टाइम पर क्या था कि एप्टॉस के जितने भी टेस्टनेट वैलिडेटर्स थे उन सभी को अपने Validator Node रन करने के बाद एप्टॉस की तरफ से ऑफिशियली उनकी वेबसाइट पर एक फॉर्म दिया था, जिसके अंदर ओनर की, कंसेंसस की एंड कंसेंसस पॉप, ये सारी कुछ जो डेटा होते हैं, इनक्रिप्टेड कीज़ होती हैं नोड रन करने के बाद जो मिलती हैं, ये सबमिट करनी थी, जिससे ये कंफर्मेशन हो जाता है कि हाँ किसी यूज़र ने अगर टेस्ट नेट या डेव नेट पर Validator Node रन किया है तो जो प्रोजेक्ट है वो यूज़र से डेटा ले रहा है, जिससे कि प्रूफ ऑफ वर्क पता चल जाए कि हाँ यूज़र ने वैलिडेटर रन किया है। एंड फ्यूचर में जब कभी कोई रिवॉर्ड मिलना होगा तो उसकी एंट्री यहाँ पर कंफर्म हो जाती है। लेकिन Sui के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। Sui के देवनेट के अंदर करंटली यहाँ पर कोई भी फॉर्म नहीं है जिसको हमें फिल करना है, जिसके अंदर डिटेल सबमिट करनी है। जो कुछ था दोस्तों यहाँ पर इनके डिस्कॉर्ड पर जस्ट यही node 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 IP application वाला ही एक रूम था जो एक्टिव था एंड जो कि यहाँ पर अगस्त के अंदर ही यहाँ पर ये क्लोज हो चुका है। तो यहाँ पर जितने भी लोगों ने यहाँ पर सबमिट करना था कर दिया। अभी कोई यहाँ पर ऐसा कोई फॉर्म या कोई ऐसी एप्लीकेशन अवेलेबल नहीं है जहाँ पर हमें अपनी डिटेल, अपने नोड की डिटेल सबमिट करनी पड़े। अब फ्यूचर में आ जाए दोस्तों तो कुछ कह नहीं सकते, लेकिन अभी फ़िलहाल यहाँ पर कोई भी ऐसा नहीं है। तो दोस्तों अगर आप नोड रन करना चाहते हैं, मैं ये नहीं बोलूँगा कि हंड्रेड परसेंट दोस्तों आपको नोड रन करना ही चाहिए, ठीक है। ये आपकी चॉइस है। आपको लगता है कि अगर ये आपको करना चाहिए तो आप लोग करिएगा। आपको लगता है कि अगर आप दस पंद्रह डॉलर मंथली यहाँ पर स्पेंड कर सकते हैं, क्योंकि जो वी पी एस सर्वर हम लोग परचेज़ करेंगे उसके अंदर एटलीस्ट पंद्रह डॉलर का तो मिनिमम खर्चा रहेगा ही रहेगा, ठीक है। तो आप देखिए अपने हिसाब से, क्योंकि हमारे पास कोई कंफर्मेशन नहीं है, कोई हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है कि मिलेगा ही या मिलेगा या नहीं मिलेगा। कोई फॉर्म यहाँ पर हमारे पास नहीं है जिसको हमें सबमिट करना है डेवनेट पर नोड रन करने के बाद, तो कोई हंड्रेड परसेंट वाली बात नहीं आ रही यहाँ पर, ठीक है। तो आपको करना है तभी करिएगा, नहीं करना है तो स्किप करिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं अपनी तरफ से दोस्तों आपको कोई भी श्योरिटी नहीं दे सकता इस चीज़ के बारे में। अब दोस्तों अगर आपको नोड रन करना है तो उसके लिए ट्विटर पर आपके साथ एक थ्रेड यहाँ पर पब्लिश किया है मैंने आपके साथ, जिसके अंदर एग्जैक्ट स्टेप यहाँ पर दिए हुए हैं, जिसमें आपको कोई भी एरर नहीं आएगी अगर आप ये स्टेप्स फॉलो करोगे, एंड हंड्रेड परसेंट आपका नोड यहाँ पर डेवनेट के ऊपर रन हो जाएगा। तो उसको रन करने के लिए दोस्तों जैसा कि यहाँ पर आपके साथ बताया गया है कि हम लोगों को यहाँ पर एक वीपीएस सर्वर की नीड पड़ेगी, जिसके थ्रू हम, आ, जिस, जिसको हमें किसी वीपीएस सर्विस प्रोवाइडर के थ्रू परचेस करना पड़ेगा, जिसमें वल्चर के बारे में दोस्तों यहाँ पर आपके साथ मैंने रिकमेंड यहाँ पर किया है। इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, जब ये मैं थ्रेड आपके साथ शेयर कर रहा था तो तब मुझे एक और वेबसाइट थी उसके बारे में नहीं पता था, जो वल्चर से भी ज़्यादा थोड़ा चीप में यहाँ पर हम लोगों को सही स्पेसिफिकेशन की वीपीएस यानी कि सिस्टम रिक्वायरमेंट यहाँ पर दे रही है। एंड इसका नेम है दोस्तों यहाँ पर कॉइन टैबो, ठीक है। तो कॉइन टैबो का भी आप लोग यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूँगा, अगर आप ये यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि दोनों के प्लान्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। यानी कि जो चीज़ हमें पंद्रह सोलह डॉलर के अंदर वीपीएस में मिलेगी फिफ्टी परसेंट स्पेसिफिकेशन वाला, वही डबल स्पेसिफिकेशन का आपको यहाँ पर या डबल से भी ज़्यादा आपको यहाँ पर पंद्रह डॉलर के अंदर यहाँ पर मिल जाएगा कॉइन टैबो पर। यहाँ पर लिखा था दोस्तों सिक्स यूरोस, लेकिन जब आप इसको फाइनल पेमेंट करोगे तो वहाँ पर सेटअप फीस और लगती है एक्स्ट्रा, तो टोटल मिला के चौदह पंद्रह डॉलर के आसपास ही ये, चौदह पंद्रह यूरोस के आसपास ही ये जाएगा, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से हिसाब से देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने वल्चर का एग्जांपल आपको दिया है कि वल्चर पर कैसे सेटअप करते हैं। दोस्तों सेटअप करने का प्रोसेस सभी वीपीएस पर सेम होता है। सबसे पहले वही साइन अप करना है, प्लान सेलेक्ट करो कौन सा प्लान आपको चाहिए, एंड उसके बाद पेमेंट करो। पेमेंट यानी कि आपको वहाँ पर क्रेडिट कार्ड के थ्रू या फिर पेपाल के थ्रू ऑप्शन ज़्यादातर आपको मिल जाते हैं, तो उसके थ्रू आप लोगों ने पेमेंट करनी होती है।
एंड सिंपली आप वहाँ पर जो आपको बताया गया है, आपको कुछ ही देर के अंदर यानी कि 10 15 20 मिनट के अंदर आपका जो वीपीएस है वो एक्टिव हो जाएगा। एंड अगर आप दोस्तों कॉइन टैबो पर परचेस कर रहे हो वीपीएस सर्वर, तो यहाँ पर आप आएंगे, जब परचेस कर लेंगे, पेमेंट कर देंगे, सारे काम करने के बाद आप जब आप जब यहाँ पर आएंगे तो योर सर्विस में आके आप लोग चेक करना, यहाँ पर आपका वीपीएस का यहाँ पर आ, आपको डिटेल मिल जाएगी, आपके आईपी एड्रेसेस जो भी हैं वो सब चीज़ यहाँ पर आपको मिल जाएगी। एंड आपके मेल पर भी आपको आईपी एड्रेस मिल जाएगी। तो ये आईपी एड्रेस हमें पुट्टी यानी एसएसएच क्लाइंट के अंदर लॉगिन करने पड़ते हैं, जो कि इस थ्रेड के अंदर आगे बताया हुआ है, वो कैसे करना है आपको समझ में आ जाएगा। मोटा मोटा मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ। इसके साथ ही साथ दोस्तों थोड़ा सा कंपैरिजन भी आपको बता देता हूँ। जो वीपीएस सर्विस मैंने आपको जैसे स्टार्टिंग बताया अभी, थोड़ा सा यहाँ पर कंपेयर करते हैं। अगर हम वल्चर पर जाते हैं और वल्चर पर हम लोग अगर यहाँ पर लेते हैं हाई परफॉर्मेंस वाला, तो हाई परफॉर्मेंस में दोस्तों क्या है, यहाँ पर <clears throat> हाई परफॉर्मेंस के अंदर हम लोगों को स्पेसिफिकेशन जैसे कि यहाँ पर we one C P U यहाँ पर मिलेगा और जो कि बारह डॉलर हमें मंथ का चार्ज यहाँ पर लगेगा, जिसमें फिफ्टी जी बी की हार्ड डिस्क मिलेगी। लेकिन यही चीज़ अगर हम यहाँ पर कंपेयर करें दूसरे वाले रेगुलर परफॉर्मेंस वाले से, हाई परफॉर्मेंस पे नहीं जाते हम, रेगुलर परफॉर्मेंस पे जाते हैं, हमारा काम उसमें भी हो जाएगा। एंड यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक सौ साठ जी बी वाला चालीस डॉलर मंथ पे ये बता रहा है, जिसमें V four C P U power मिलेगी हमें, एट जी बी रैम मिलेगी एंड फोर जी बी बैंडविड्थ मिलेगी, यानी कि इंटरनेट डेटा। अब दोस्तों यही प्लान अगर मैं कंपेयर करूं यहाँ पर वल्चर से, सॉरी कॉइन टैबो से, तो ये यहाँ पर हमारा सिक्स यूरोज़ में ये बता रहा है और फाइनल जो पेमेंट होती है दोस्तों वो करीब चौदह पंद्रह यूरोज़ की होती है, यानी कि बारह सौ तेरह सौ रुपये करीब, इंडियन रुपीज़ करीब। एंड यहाँ पर V four C P power दे रहा है, एट जी बी रैम दे रहा है एंड यहाँ पर हम लोग fifty G B N V M E ले सकते हैं या फिर हम लोग यहाँ पर ले सकते हैं इसके बदले में टू हंड्रेड जी बी। जब आप इसका प्लान सेलेक्ट करते हो ना तो यहाँ पर आपसे पूछता है आपको दो सौ G B S S D लेना है या fifty G B N V M E, ठीक है। तो आप two hundred G B S S D यहाँ पर ले सकते हैं, हमें ज़्यादा हाई स्पीड हार्ड डिस्क की इसके अंदर नीड नहीं है। एंड यहाँ पर आप लोग देखेंगे जो फाइनल पेमेंट यहाँ पर बता रहा है टैक्स वैक्स लगा करके सेवन सेवन यूरोज एक्स्ट्रा, तो बारह तेरह यूरोज़ करीब ही यहाँ पर आपका लगेगा, ठीक है। तो सब कुछ आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना, अपना पासवर्ड वगैरह यहाँ पर डाल देना। तो ये भी आप लोग, मैं कॉइन टैबो भी आपको रिकमेंड कर रहा हूँ, इसको भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं, लिंक मैं इसका डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूँगा, ठीक है। तो बाकी दोस्तों अब चलते हैं थ्रेड की तरफ। तो ट्विटर थ्रेड के अंदर सारी कमांड्स जो आपको वन बाय वन यूज़ करनी है, जब आप एक बार वी पी एस सेटअप यहाँ पर कर लोगे इंस्ट्रक्शन को देखते हुए, तो आप वी पी एस सेटअप करने के बाद यहाँ पर एस एस एच क्लाइंट का यूज़ करना वो ज़्यादा बेटर रहता है। तो जैसे कि मैं यूज़ कर रहा हूँ जैसे विंडोज़ कंप्यूटर में पुट्टी, यहाँ पर पुट्टी नाम से सिंपल सा एस एस एच क्लाइंट आता है, वो आप लोग यूज़ कर सकते हैं अगर आप विंडोज़ लैपटॉप या कंप्यूटर कुछ भी यूज़ कर रहे हो, ठीक है। अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल के अंदर या एंड्रॉयड टैबलेट के अंदर करना चाहते हो तो एंड्रॉयड के लिए भी काफ़ी सारे आते हैं एस एस एच क्लाइंट, आप कोई भी प्ले स्टोर से डाउनलोड करो फ्री वाला देख करके बढ़िया सा। एंड जैसे कि जूस एस एस एच करके है, ये भी काफ़ी सारी अपनी फ्री सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, तो इनके प्रोज एंड कॉन्स देख लेना, काम इसके अंदर भी हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, ठीक है। बाकी आप देख लेना काफ़ी सारे हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट आप ट्राई कर सकते हो।
तो यहाँ पर इसके बाद आपने कौन कौन सी कमांड्स को यूज़ करना है, पहले तो आपने रूट एक्सेस करना पड़ेगा। एंड यहाँ पर जैसे कि बताया हुआ है, मैंने स्क्रीनशॉट भी आपको दे रखे हैं कि आपने अपना वीपीएस सर्वर जब आप आईपी एड्रेस से कनेक्ट कर लेते हो एसएसएच क्लाइंट पर, तो वहाँ पर आपको यूज़र नेम डाल के अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को एक्सेस करना पड़ेगा। उसके एडमिनिस्ट्रेटर जो अकाउंट होता है, रूट अकाउंट जो होता है ना, उसको एक्सेस करना पड़ता है। तो रूट यूज़र नेम देना एंड उसका जो पासवर्ड आपको सर्वर की तरफ से मिलेगा वो आप देना। कॉइन टैबो के अंदर ये पासवर्ड आप मैनुअली सेट करते हो वीपीएस परचेज करते वक्त। एंड जब आप एक बार अपने एक्सेस कर लेते हो सर्वर को, तो दोस्तों यहाँ पर उसके बाद आपने कमांड्स को फॉलो करना है, ठीक है, जिससे कि आप इंस्टॉल कर पाओगे अपने नोड को एंड उसको सेटअप कर पाओगे। तो यहाँ पर फर्स्ट कमांड यहाँ से स्टार्ट हो जाती है हमारी, स्क्रीनशॉट के अंदर बताया हुआ है स्टेप बाय स्टेप, इनको आपने फॉलो करना है। उसके बाद यहाँ पर जो सेकंड कमांड्स यहाँ पर रहती हैं, ये पूरी ये पूरी दोस्तों एक ही कमांड है, इसको आपने टर्मिनल के अंदर पेस्ट करना पड़ेगा एंड एंटर करना। एंड उसके बाद हमें इन रस्ट सॉफ्टवेयर है इसको इंस्टॉल करना है, क्योंकि यहाँ पर जो हम नोड रन करेंगे दोस्तों वो रस्ट के ऊपर रन करेंगे। तो रस्ट इंस्टॉल करने की ये पूरी कमांड है, स्क्रीनशॉट के अंदर हाईलाइटेड किया हुआ है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऐसे करके आपको ये सब command one by one in commands का यूज़ करते जाना है, यूज़ करते जाना है एंड टर्मिनल के अंदर एंटर करते जाना है कॉपी पेस्ट करके, ठीक है। एंड उसके बाद ये वाली भी कमांड है, सी डी होम पर जाना, होम डायरेक्टरी के अंदर, एंड उसके बाद ये सारी कमांड एक साथ कॉपी करना, पेस्ट कर देना। एंड यहाँ पर जो भी इंस्ट्रक्शन दी है स्क्रीनशॉट के अंदर आपके साथ मेंशन किए हुए हैं, इनको आप लोग फॉलो करते जाना। एंड इन दी एंड आपका जो नोड है दोस्तों वो रन हो जाएगा। यहाँ पर इस तरीके की विंडो यहाँ पर शो करेगी, इसका मतलब है नोड जो है दोस्तों वो रन हो चुका है। इसके बाद आप भले ही इसको क्लोज कर दो एंड क्लोज करने के बाद यहाँ पर आप लोग जा कर के चेक कर सकते हैं आपके आईपी एड्रेस डाल के कि आपका नोड रन कर रहा है या नहीं कर रहा है सही तरीके से। सब कुछ यहाँ पर ग्रीन ग्रीन आएगा, ओके ओके आएगा, सब कुछ बढ़िया है, नोड रन कर रहा है, ठीक है। तो ये सिंपल सा मेथड आपके साथ शेयर किया है, इसमें किसी भी कमांड के अंदर कोई भी एरर आपको फेस नहीं होगी। एंड मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर बता देता हूँ, जब आप यहाँ पर नोड रन करते हो तो और तो यहाँ पर दोस्तों आपको अलग से एक सुई वॉलेट क्रिएट करना पड़ेगा, जो कि जिसकी कमांड यहाँ पर शेयर की हुई है। तो जब आप यहाँ पर ये वाली कमांड यूज़ करेंगे इस सुई क्लाइंट एक्टिव एड्रेस, तो आपका एक न्यू यहाँ पर वॉलेट बन जाएगा सुई का, ठीक है। तो जो न्यू वॉलेट बनेगा उसके सीड फ्राजेस आपको मिल जाएंगे, उनको सेव कर लेना, ठीक है। एंड आपको जो यहाँ पर इंस्ट्रक्शन बताए हैं, press Y and then press enter only then press zero, तो वो स्क्रीनशॉट पे भी यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं, थोड़ा सा आप देख लेना उसको। एंड यहाँ पर आपका एक न्यू वॉलेट यहाँ पर जनरेट हो जाएगा न्यू एड्रेस के साथ। और यही एड्रेस अगर फ्यूचर में जब कभी हमें मान लीजिए बाई चांस डेवनेट यूज़र को भी एयर ड्रॉप मिलता है नोड रन करने का, तो इस एड्रेस से हम लोग क्लेम कर पाएंगे, ठीक है। एंड मैं मैं विश करता हूँ कि फ्यूचर में कभी ना कभी इस, अगर हम लोगों ने नोड यहाँ पर रन करा है तो कभी ना कभी हम लोगों को टीम यहाँ पर एक फॉर्म दे जिसमें हम लोग अपना नोड का डेटा सबमिट कर सकें। अगर फॉर्म देती है टीम तो वो एक पॉजिटिव साइन होगा कि यस, कुछ ना कुछ रिवॉर्ड यहाँ पर फ्यूचर में मिलने के चांसेस हैं।
सो होपफुली गाइस आपको समझ में आ चुका है ये नोड का पूरा सीन जो भी है दोस्तों आपके साथ यहाँ पर मैंने क्लियर तरीके से बताया हुआ है। आपको नोड रन करना है या नहीं करना, it's only on up to you. कोई भी हमारे पास अभी फ़िलहाल क्लू नहीं है कि बेनिफिशियल रहेगा या नहीं रहेगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है। लेकिन उसके बाद भी अगर आप नॉलेज पर्पज़ के लिए नोड रन करना चाहते हो, नॉलेज लेना चाहते हो, ट्राई करना चाहते हो, नई नई चीज़ें एक्सप्लोर करना चाहते हो ब्लॉकचेन इंडस्ट्री के अंदर, so yes you can deploy the node and कुछ ना कुछ सीखने को आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। सो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही है, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए एयर ड्रॉप्स के साथ। तब तक के लिए दोस्तों bye bye, take care and see you soon.